Welcome to Mazid science. आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Mazid science में। सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और प्रेस the bell icon. Video अच्छी लगे तो लाइक एंड कमेंट जरूर करिएगा।
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Mazid science में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हरियाणा करंट अफेयर 2019 पार्ट नंबर 10। बाकी 9 पार्ट हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इन सभी पार्टों को देखने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। Most important question all exam in Haryana. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं फटाफट। दोस्तों आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश में योग को बढ़ावा देने के लिए हरियाणा सरकार ने किसका गठन किया है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, आधुनिक योग परिषद का, हरियाणा योग परिषद का, योग आयोग हरियाणा का या हरियाणा स्वास्थ्य आयोग का। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी यानी हरियाणा योग परिषद का गठन किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर योग दिवस 21 जून 2015 को मनाया गया था और हर साल यह 21 जून को मनाया जाता है। हरियाणा योग परिषद का मुख्य उद्देश्य है प्रत्येक नागरिक को स्वस्थ जीवन शैली से परिचित कराना। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम्स की एमडीएस परीक्षा में हरियाणा की किस बेटी ने टॉप किया है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, अनीता यादव ने, गरिमा अरोड़ा ने, अन्नू कुमारी ने या देविका रानी ने। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी यानी गरिमा अरोड़ा ने, जो कि भिवानी की रहने वाली है, इन्होंने एम्स की परीक्षा में टॉप किया है। एम्स की फुल फॉर्म है All India Institute of Medical Science. Garima Arora ने 100% प्राप्त करके देश भर में प्रथम रैंक हासिल किया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनजीटी ने हरियाणा के कितने गांवों को मॉडल गांव बनाने के लिए चुना है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, तिरासी, एक सौ बारह, एक सौ बावन या दो सौ तीन। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी एक सौ बावन एनजीटी ने हरियाणा के गांव को मॉडल बनाने के लिए चुना है। एनजीटी की फुल फॉर्म है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण, जिसका गठन 2010 में किया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य है गांव को शहरों की तर्ज पर विकसित करना। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने अत्याचार से पीड़ितों की सहायता राशि बढ़ाकर अब कितनी कर दी गई है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, एट हजार, पचासी सौ, नौ हज़ार या दस हज़ार। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर डी यानी दस हज़ार रुपये हरियाणा सरकार ने अत्याचार से पीड़ित पीड़ितों की सहायता पचहत्तर सौ रुपये से बढ़ाकर दस हज़ार रुपये कर दी है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौवीं sub junior women national hockey प्रतियोगिता का खिताब किस टीम ने जीता है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, हरियाणा ने, मध्य प्रदेश ने, झारखंड ने या रेलवे ने। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी हरियाणा ने मध्य प्रदेश की हॉकी एकेडमी टीम को पराजित करके नौवीं जूनियर वुमेन नेशनल हॉकी प्रतियोगिता का खिताब जीता है और इस प्रतियोगिता का आयोजन हिसार जिले में किया गया था। हरियाणा की दीपिका को प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट भी चुना गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में सातवीं आर्थिक गणना का काम भारत सरकार के किस मंत्रालय द्वारा करवाया जा रहा है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, वित्त मंत्रालय द्वारा, आर्थिक सर्वेक्षण मंत्रालय, सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय या केंद्रीय जलवायु मंत्रालय। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय की देखरेख में हरियाणा की सातवीं आर्थिक गणना का काम 10 जून से शुरू कर दिया गया है। इस बार आर्थिक गणना मोबाइल या टैबलेट के द्वारा डिजिटल की जा रही है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, धान की पराली के प्रबंधन के लिए कौन सा देश हरियाणा का सहयोग करेगा? हमारे पास फोर ऑप्शन है, मलेशिया, कनाडा, नीदरलैंड या जर्मनी। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी नीदरलैंड। हरियाणा में धान की पराली के प्रबंधन के लिए नीदरलैंड देश हिसार स्थित चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के साथ मिलकर काम करेगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शूटिंग विश्व कप 2019 में हरियाणा की मनु भाकर ने कौन सा पदक जीता है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य पदक या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी स्वर्ण पदक। भारतीय युवा निशान, निशानेबाज मनु भाकर और सौरभ चौधरी की जोड़ी ने शूटिंग विश्व कप 2019 में 10 मीटर एयर पिस्टल मिश्रित स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। मनु भाकर हरियाणा के झज्जर जिले के गोरैया गांव की रहने वाली है। इन्होंने ओलंपिक गेम 2018 में 10 मीटर एयर पिस्टल में भी गोल्ड मेडल जीता था और इसके अलावा इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम 2018 में भी गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने हरियाणा के किस विश्वविद्यालय को 4.62 करोड़ रुपए के सिक्स रिसर्च प्रोडक्ट दिए हैं? हमारे पास फोर ऑप्शन है, चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय, कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय, महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय या गुरुग्राम विश्वविद्यालय। दोस्तों इसका option number A Chaudhary Charan Singh Haryana कृषि विश्वविद्यालय को केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने हरियाणा के सिक्स रिसर्च प्रोडक्ट दिए हैं, जो कि हिसार जिले में स्थित है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉयल सोसाइटी में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, श्वेता चौधरी, वीणा दलाल, गगनदीप कंग या अमनप्रीत कौर। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी गगनदीप कंग, जो कि रॉयल सोसाइटी में पहली भारतीय महिला बनी है। इसकी शुरुआत वर्ष सोलह में हुई थी। दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।